दोस्तो सिर्फ एक मेंट लई ही मन लओ अगर दुनिया तो अक्सीजन गाइब हो जाए हमेशा लई नहीं सिर्फ पांच सेकंड लई असी इनसान ता पांच सेकंड लई अपना सा रोग साकते हां पर साथे इर्द गिर्द महोल कितना दा होवेगा इस पांच सेकंड वेच दुनिया ते ओहो साब होएगा जो तुसी इस वीडियो वेच देखन जा रहे हो दोस्तो जो सा असी ले रहे हैं एहे अक्सीजन है जो साथे वाता वरण वेच एक्की परसेंट पाई जान दी है इस उक्सीजन तो बेना पोड दे जानवर पानी अते असी इंसान इस जगा नहीं हों दे जित थे असी आ चहां पांच सेकंड बेना सा ले रहना जादा मुशकल नहीं है साथे विच्चो बहुत लोग तीस सेकंड या एक मिन्ट ले बेना उक्सीजन तो रह सकदे हान क्योंकि oxygen दे बिना सिर्फ एक सेकंड भी एह structure खड़े नहीं रह सकते ते उसे वक्त डेग के सवा हो जानगे क्योंकि cement दा agent बिना oxygen दे काम नहीं करता इस तो इलावा दुनिया ते ओहो सब चीज़ां जो लोहे दियां बनियां होंदिया हान एक ही चटके विच आपस विच चि पके जाएगा अगर तुसी एना पांच सेकंड विच तोप विच बैठो गे ता तो हाड़ी चमड़ी सडन लगेगी क्योंकि साथी दुनिया दे इर्द गिर्द एक ozone layer होंदी है जो सूरज विच्चों निकलन वालियां अल्ट्रा वॉयलेट रेज नो दुनिया तक पहुं शील्ड नहीं है इस तो इलावा उक्सीजन तो बिना इंसान दे कान दे परदे फट जानगे क्योंकि जदो उक्सीजन ही नहीं होवेगी ते 21% एयर प्रेशर भी नहीं होवेगा ते जदो एयर प्रेशर नहीं होवेगा ता इंसान दे परदे उसे वक्त फट जानगे इस त इलाव उक्सीजन दे बिना किते भी आग नहीं बाल सकेगी गड़ियां कारां ट्रक सब कुछ रोक जाएगा क्योंकि गड़ियां दे इंजन विच कंबशन दा प्रोसेस उक्सीजन तो बिना पूरा नहीं हो सागदा ते सारे हवाई जाज तरती ते डिगना शुरू हो जानग अक्सीजन दे बिना सारी तरती ते हनेरा ही हनेरा शा जाएगा आस्मान एमें लगेगा जिमें स्पेस विच दिखता है मतलब एहे के सूरजता होवेगा पर रोशनी किते भी नहीं होवेगी ते जिमें ही एहे सब हो रहा होवेगा जमीन चक्रना चूर होना शुरू हो ते एहे उदो तक हुंदा रहेगा जदो सब कोज खतम नहीं हो जानदा क्योंकि साथी तरती दी सता 45% अक्सीजन तो बनी हुंदी है ते जदो अक्सीजन ही नहीं होवेगी ता साथी तरती सुंगड जाएगी ते अपने और्बिट तो निकल जाएगी ते एहे सब सिर्फ 5 से ज़रूर लगाओ ता जो अक्सीजन नू तरती ते बरकरार रख्या जासागे अगर यहे वीडियो चंगी लगदी है ता साथे चैनल नू सब्सक्राइब करो क्योंकि तो हाड़ा हार एक सब्सक्राइब साथे वीडियो बनावन दे होंसले नू बताउदा है तानवाद